नमस्कार, आप देख रहे हैं इजी CASH POINT का ऑफिशियल चैनल। आज के इस वीडियो में बात करेंगे bank of baroda का अगर आधार निकासी आप नहीं कर पा रहे हैं तो फुल समस्या का समाधान आज के इस वीडियो में बताएंगे, जो कि 100% सक्सेस ट्रांजेक्शन कर पाएंगे आप, यानी कि एक भी ट्रांजेक्शन फेल नहीं होगा। दो बातों का ध्यान रखना होगा। दो बातें कौन-कौन सा है, क्योंकि अभी बीओबी का आधार कार्ड से निकासी के दौरान कई सारे आईडी में बहुत सारी समस्या देखने को मिलता है। तो निवेदन करता हूं कि वीडियो को एंड तक देखें। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो निवेदन है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ एक लाइक डिसलाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, लाइक डिसलाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपको बता दें कि पूर्ण रूप से समस्या पा सकता, समस्या का सॉल्यूशन पा सकते हैं, जो कि bank of baroda का आधार निकासी फेल्ड नहीं बल्कि आप 100% सक्सेस ट्रांजेक्शन कर पाएंगे। aadhar pay के माध्यम से आपको ट्रांजेक्शन करना है। ये तो आप भी जानते होंगे कि aadhar pay से आपने हो सकता है ट्राई भी किया हो, लेकिन थोड़ी सी जानकारी आपको रखना पड़ेगा। नंबर वन, नंबर वन में आपको जानकारी क्या रखना पड़ेगा, ये बातों को समझ लीजिए। नंबर वन में है कि आपका बीओबी का जो aadhar pay में लिमिट है, जैसे कि स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं, मैं एक चार्ट दिखा रहा हूँ। बीओबी का एक सिंगल ट्रांजेक्शन के ऊपर 2000 का लिमिट है, तो 2000 से ज़्यादा अगर डालेंगे एक बार में तो नहीं होगा विड्रॉल, वो तो फेल्ड होना ही है, क्योंकि वो bank of baroda ने 2000 का ही लिमिट दे रखा है aadhar pay से, और आप ज़्यादा ट्राई करेंगे तो नहीं होगा। तो ये पहला बात हो गया कि आपको bank of baroda का जब भी निकासी करें तो 2000 करें। दूसरा नंबर में आपको ध्यान रखना है, दो नंबर की बातें समझ लीजिए। आपका फिंगरप्रिंट डिवाइस न्यू होना चाहिए, ठीक है। अगर आपके पास मोर्फो वगैरह या अदर अदर फिंगरप्रिंट डिवाइस रहेगा तो वहाँ पे दिक्कत आ सकता है, लेकिन मंत्रा का न्यू डिवाइस रहेगा तो 100% आप bank of baroda का सक्सेस ट्रांजेक्शन कर पाएंगे और किसी भी तरह का कोई समस्या नहीं होगा। बीओबी का जो भी सस्पेक्टेड फ्रॉड या invalid transaction जो भी एरर आ रहा है वो सारा का सारा सॉल्यूशन हो जाएगा।